क्या देख लिया रेचराश्टर नानी क्रीती सोरेस क्या पोफोमेंस क्या एक्टिंग क्या विजियम मतलब आपके साथ फ्लीम के बारे में मैं बात करें हूँ तो मुझे अंदर से खुसी हो रही है मैं अब तब भूल दें पाई फ्लीम की हर एक सीन को और क्लाइमेस को ओ भा होता है आप सिफ गिनिये मैं बताती हूँ लाव स्टोरी नानी और किची सुरेश की बीच क्रेमेस्ट्री बाइगाउड में बोरें हूँ तो अभी भी मुझे गुजबा मारे हैं जब दोनों को एक साथ दिखाय जाता है ना इतनी अच्छी बिजियम सुनाई देती है बस खो जाओगे उनके साथ और जब इन दोनों की इमोशनल एंगल दिखाय जाता है ना आप रो पड़ोगी नानी और सुरी की बीच की दूस्ती और इंटलभा की एक्शन सीन पूरी तरह से गुजबन देने वाली है फाश आप में हमें तीन-चार गाने सुनने को मिलते हैं ज नानी को क्यों नचुराश्टर कहा जाता है वह हमें हर एक सीन में बताते हैं चाहें वह एक्शन सीन हो या इमोशनल सीन फिल्म के इंटरवर्ट के बाद चीज तरह भी लेंग को इंटरद्यूस के जाता है और उसकी मोटे बताई जाता है सौकिंग था मतलब गजब यार फ सिब एक्सपेरियंस कर सकते हो फिर भी कहती हूं गजब की सिनमेटोगाफी जबा दस एक्शन से देखने को मिलती है जो आपको सीच से उटके ताली और सीटी माने के लिए मजबूर कह देती है और दसरा एक मोस्ट वास फिल्म है जो आपको जरू देखना चाहिए अगर आ इतना ही दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टाटा खत्म